नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Poonam Singh Recipes में और मैं पूनम आज एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ फ्रेंड्स। तो फेस्टिवल्स ख़त्म हो रहे हैं और आपको तेल मसाला खाते खाते मन उब गया हो तो चलिए आज हम बनाते हैं TOMATO RICE. बिल्कुल सिंपल और आसान रेसिपी है ये। तो चलिए इसमें क्या क्या पड़ता है चलिए देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि पानी गर्म कर लेंगे। पानी जब गुनगुना गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे सोया चंक्स। ये करीब हमारा 50 ग्राम सोया चंक्स है जो 250 ग्राम चावल में हम इसको डालेंगे और 250 ग्राम में हम ले लेंगे टमाटर। तो उसके पहले हम प्याज ले लिए हैं, दो काट लिए हैं, छः सात कलियाँ लहसुन का छील कर काट लिए, एक इंच का अदरक का टुकड़ा काटे हैं, चार पांच हरी मिर्च को दो भागों में कर लिए, एक चम्मच काली मिर्च और करी पत्ता ले लिए हैं। इधर हम टमाटर रफली काट लिए हैं, चावल ले लिए हैं ढाई सौ ग्राम और धोकर इसका हम पानी निकाल दिए हैं, चुन लिए हैं। अब हम क्या करेंगे कि टमाटर को हम मिक्सर ग्राइंडर में इसे पेस्ट बना लेंगे। अगर आप चाहें तो ऐसे कटा हुआ भी फ्राई करके डाल सकते हैं, लेकिन टमाटर के फ्लेवर में हमें बनाना है तो इसको थोड़ा सा हम ग्राइंड कर देंगे हल्का पानी डालकर, ताकि एक पेस्ट तैयार हो सके इसका। तो देखिए इसको हम अब पीस लेते हैं, बिल्कुल बारीक इसे हमें पीस लेना है ताकि ये चावल में अच्छी तरह से मिल जाए। तो यहाँ देखिए तैयार हो चला है पीसकर, बिल्कुल पेस्ट जैसा हमको चाहिए होता है। अब इधर हम पैन गरम कर लिए हैं और उसी में डालेंगे दो चम्मच घी। घी डालने के बाद हम इसमें सोया चंक्स को डालकर फ्राई करेंगे। सोया चंक्स को हम उबालने के बाद रनिंग वाटर में खूब अच्छी तरह से धोकर उसका पानी निचोड़ लिए थे। इसी में हम डालेंगे बीच में थोड़ा सा जीरा। जीरा से है कि रोस्ट हो जाता है और ये स्मोकी फ्लेवर आता है राइस में। और उसी के बाद हम डाल देंगे चावल। आप चाहें तो दोनों अलग-अलग भी इसको फ्राई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ हम कम घी के उपयोग में दोनों एक साथ ही फ्राई कर ले रहे हैं। और इसी में हम करी पत्ता और मिंट लीव्स डालकर और फ्राई कर लेंगे। पुदीना की पत्तियाँ बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। फ्रेंड्स, अगर आपके पास उपलब्ध हो तो ज़रूर पुदीना की पत्ती भी डालें इसमें।
और अगर अलग टेस्ट का मज़ा लें तो यहाँ चावल और सोयाबीन फ्राई हो चला है। अब इसे हम निकाल लेंगे और फिर उसी पैन में हम क्या करेंगे कि एक बड़ा चम्मच हम रिफाइंड ऑयल डालेंगे और सब्जियों को फ्राई करेंगे। तो तेल गर्म हो चला है। अब इसमें हम क्या करेंगे कि एक चम्मच डालेंगे क्यूमिन सीड्स, जीरा और एक चम्मच छोटे वाले चम्मच का उपयोग करना है यहाँ हमें। राई डाल देंगे, काली वाली सरसों और काली मिर्च डाल देंगे, दस पंद्रह दाना। यहाँ अदरक जो हम काट लिए थे स्लाइस में उसको डाल देंगे, लहसुन को डाल देंगे और इस सबको हल्का हमें तीस सेकंड तक सौटे कर लेना है। मिर्चा भी डालें यहाँ हम और फिर डाल देंगे करी पत्ता को। इसका तड़का में टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स, आप सब ज़रूर डालें। टेस्ट के अलावा हेल्दी भी है, हमें फ़ायदा भी करता है ये बहुत। तो यहाँ सब डालने के बाद हम क्या करेंगे, इसको सौटे कर लेंगे। हमें इसको गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, तीस सेकंड तक सौटे कर लेना है। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें प्याज। प्याज को हम थोड़ा मोटा ही काटे हैं क्योंकि राइस में इसको थोड़ा सा दिखता है तो अच्छा लगता है, चौड़ा चौड़ा पीसेज सब। अब यहाँ हम पुदीना पत्ती डाल दिए थोड़ा सा और, क्योंकि इसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी होता है और पुदीना भी बहुत हेल्दी होता है पेट के लिए। और स्वाद मुंह में भी आपको अगर छाला पड़ जाए तो इसको पानी उबाल कर कुल्ला कीजिए, फ़ायदा होता है। और इसी में थोड़ा सा हल्दी हम डालेंगे, ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमें टोमेटो कलर का बनाना है तो हल्दी कम डालना है। और इसका प्यूरी हम डाल दिए इसमें और इसको दो से चार मिनट तक धीरे धीरे आंच पर हमें पकाना है पहले टमाटर को। और इसी में हम डालेंगे अब एक शिमला मिर्च काट कर। हम पहले फ्राई नहीं किए कि कलर चेंज हो जाएगा, ऐसे बाद में आप सब डालिए तो बिल्कुल ग्रीन कलर बना रहता है ये। तो टमाटर पका लेना है, इसी में हम डाल देंगे अमचूर, थोड़ा सा चटपटा लगने के लिए। वैसे टमाटर भी थोड़ा सा खट्टा है तो TOMATO RICE थोड़ा चटपटा ही अच्छा लगता है। अब यहाँ हम ले लेंगे चार सौ ग्राम, चार सौ एम एल पानी। पानी हमें डबल नहीं लेना है, चूँकि चावल नया वाला है तो उसमें थोड़ा मॉइस्चर अधिक रहता है। तो अगर आपका एक ग्लास चावल है तो डेढ़ ग्लास आप पानी डालें। अब यहाँ पर हम डालेंगे स्वादानुसार नमक। नमक लास्ट में ही हमें डालना है।
ताकि सब क्वांटिटी का पता चल जाए उसी अंदाज से कि कितना हो रहा है सब। अब उबाल आने के बाद अब हम इसमें जो फ्राई किए हुए थे चावल सोयाबीन, उसको डालेंगे। और अगर आप गैस पर बना रहे हैं तो बिल्कुल लो फ्लेम कर दें। कुकर में बना रहे हैं तो एक सीटी लगाएँ तेज़ आंच पर ही। और अगर इंडक्शन पे बना रहे हैं तो स्लो कुक करके और छोड़ दीजिए पाँच मिनट के लिए। फिर बीच में देख लीजिए कि पका है या नहीं, अगर कच्चा है तो उसे फिर ढक दीजिए। वो पानी और मॉइस्चर दोनों से ही चावल पकेगा धीरे धीरे मीडियम स्लो कुक होगा। तो यहाँ देखिए बीच बीच में हमें चला लेना है। थोड़ा सा ये पानी है इसमें, इसे हमें तेज कर देना है इंडक्शन का पावर और इसे इसका जो पानी है उसे हमें सुखा देना है, नहीं तो ये फ्रेश नहीं हो पाएगा फ्रेंड्स। तो चावल पक गया है बिल्कुल, लेकिन थोड़ा सा मॉइस्चर ज़्यादा है चावल में, पूरा खिला खिला नहीं दिख रहा है। तो इसके लिए तेज़ आंच पर हमें हल्का हाथ से चला चला कर उसका पानी ख़त्म कर देना है। ढकना नहीं है ना, नहीं तो गीला हो जाएगा ये। देखिए कितना अभी भाप निकल रहा है। अब हम इसमें डाल देंगे यहाँ पर गरम मसाला। गरम मसाला डालकर थोड़ी देर हम ढक देंगे ताकि मसाला का फ्लेवर चारों तरफ फैल जाए TOMATO RICE में। तो देखिए थोड़ा चावल मेरा नया है, गीला तो नहीं हुआ है, लेकिन बिल्कुल खिला खिला दाना जैसे अलग अलग हो जाता है वैसे नहीं हुआ। तो वीडियो लंबी ना हो तो इसके लिए हम कैमरा ऑफ करके ही प्लेटिंग किए फ्रेंड्स। तो कैसी रही ये रेसिपी हमारी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्त मित्रों में शेयर कीजिएगा ताकि अधिकांश लोगों तक मेरी रेसिपी पहुंच सके। और बेल आइकन ऑन रखिएगा तब की नोटिफिकेशन मिल।